हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to 1dayexamtarget। यहाँ पर हम लोग कवर करें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शुरू से लास्ट तक आप लोग वीडियो के साथ बने रहिएगा। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं सभी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है और सभी बहुत ही सेलेक्ट क्वेश्चन है, तो एक भी क्वेश्चन आपको स्किप नहीं करना है। शुरू से लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहिएगा और अपना फीडबैक हमेशा की तरह देना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और जितने भी स्टूडेंट नए जुड़ चुके हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग शिक्षक बनने जा रहे हैं तो हमारे इस शिक्षक की फैमिली में आप लोग जरूर शामिल हो जाइए। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना भी ना भूलिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज के अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप सभी को पार्टिसिपेट करना है एकदम से एनर्जेटिक होकर के, एनर्जी के साथ, पूरे जोश और जुनून के साथ सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज के।
बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, फॉरेस्ट रिसर्च सेंटर का मुख्यालय कहाँ पर है? आप लोग जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिए, एकदम से फास्ट रिप्लाई होनी चाहिए, जल्दी से रिप्लाई करते रहिए। हाँ, बहुत ही बढ़िया, जिससे मुझे पता चल सके आप लोगों में कितनी एनर्जी है। एनर्जी के साथ आप लोग रिप्लाई कर रहे हैं या फिर ऐसे ही एकदम से एनर्जेटिक रहिए, जोश के साथ आपको रिप्लाई करना है। चारों विकल्प में से यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? कोलकाता, शिमला, हैदराबाद, देहरादून। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है D, Dehradun. Forest research centre का मुख्यालय कहाँ पर है? देहरादून में। बिल्कुल नहीं भूलना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे और कुछ जानते चलते हैं। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? शिमला में। आपको शिमला सही जवाब पे टिक करना है। और यहाँ पे देखिए, भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान ये कहाँ पर है? कोलकाता में। और हैदराबाद में क्या है? राष्ट्रीय ग्रामीण अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है? हैदराबाद में। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, मैंग्रोव किसे कहा जाता है? आपको बताना है मैंग्रोव किसे कहा जाता है। चारों विकल्प में से यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? वेरी गुड, जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिए। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, लवण कक्ष का एक प्राकृतिक वन है। मैंग्रोव डेल्टा प्रदेश में उगने वाली वनस्पति है। किसमें? डेल्टा प्रदेश में ही मैंग्रोव वनस्पति उगती है। यह वनस्पति तटवर्ती क्षेत्रों में जहां पर ज्वार भाटा आते हैं वहां की सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंह, जिराफ, बाइसन ये सभी जानवर फिल इन द ब्लैंक में पाए जाते हैं। किस में पाए जाते हैं? विकल्प आप सभी के सामने, आप लोग जल्दी से ऑप्शन चूज करिए। पर्णपाती वन, घास स्थल, मरुभूमि, शंख वृक्षीय वन। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, घास स्थल में पाए जाते हैं। सिंह, जिराफ, बाइसन ये सभी जानवर कहाँ पे पाए जाते हैं? घास स्थल में पाए जाते हैं।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है, ऊँट कहाँ पर पाया जाता है? मरुस्थल में या ऑप्शन में आपका मरुभूमि दिया होता है, तो आप मरुभूमि पे टिक करेंगे। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, झूम है। ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। झूम है, आसान सा क्वेश्चन आपको कई बार करवाया गया है, तो आप लोग जल्दी से रिप्लाई करेंगे। जितने भी स्टूडेंट चैनल पे जुड़ चुके हैं तो सभी लोग एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और सभी नोटिफिकेशन को ऑन रखना है, जिससे कि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं, कोई भी अपडेट दूं, आप सभी तक नोटिफिकेशन जरूर पहुंचे। ठीक है, चलिए रिप्लाई कीजिए। झूम है क्या है? चारों विकल्प में से यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही हो जाता है डी, कृषि का एक तरीका है। झूम कृषि का एक तरीका है। ये आदिवासियों द्वारा पर्वतीय इलाकों में, किस इलाके में ध्यान रखना है, पर्वतीय इलाके में, पर्वतीय इलाकों में जंगल को काट कर जला करके जमीन तैयार कर फसल वहां पर उगाई जाती है। फिर कुछ वर्ष के बाद जमीन की जब उर्वरा शक्ति खत्म हो जाती है, तब उस स्थान को छोड़ करके आगे के जंगलों में इस तरीके से ये खेती की जाती है। पर्वतीय क्षेत्रों में भूमि को साफ किया जाता है, फिर यहाँ पे खेती की जाती है और इस भूमि की अगर उर्वरा शक्ति खत्म हो गई तो दूसरी जगह पर के दूसरी जगह पर जाकर के कृषि की जाती है। और इस तरीके की कृषि को क्या कहते हैं? झूम खेती, चल चल करके जो खेती की जा रही है। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? आपको बताना है यहाँ पे, जल्दी से आप लोग रिप्लाई करिए। नासिक, नागपुर, सोलापुर, उज्जैन। वेरी गुड, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ए, नासिक। कहाँ पर? नासिक में। नासिक अंगूर की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है। चारों विकल्प में से यहाँ पे आपका ऑप्शन सही हो जाता है नासिक। अंगूर की खेती किसके अंतर्गत होती है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया तो उत्तर आपका सही हो जाएगा विटिकल्चर। विटिकल्चर के अंतर्गत अंगूर की खेती होती है। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मैंने ये बताया, ठीक। नागपुर मौसमी फल के लिए प्रसिद्ध है। किस फल के लिए? मौसमी फल के लिए प्रसिद्ध है नागपुर। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, निम्नलिखित में से लैटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? निम्नलिखित में से लैटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? आपको बताना है लैटराइट मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है। तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा, उपर्युक्त सभी। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, उपर्युक्त सभी। लैटराइट मिट्टी उपरोक्त सभी राज्यों में पाई जाती है।
लेटराइट मिट्टी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जानना चाहिए जो एग्जाम में पूछा गया। लेटराइट मिट्टी में आयरन और सिलिका की बहुलता होती है। किसकी? आयरन, आयरन का संकेत Fe और सिलिका की बहुलता होती है एस आई, इसका संकेत, ठीक है। आयरन का Fe और सिलिका का एस आई संकेत होता है और हिंदी आप लोग सुन रहे हैं, ध्यान रखना है आपको। लेटराइट मिट्टी में आयरन और सिलिका की बहुलता होती है, प्रचुरता होती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। और ये क्वेश्चन ये पूछा गया है, लेटराइट मिट्टी में किसकी पैदावार अधिक होती है या किसकी खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी होती है? तो चाय और इलायची की खेती के लिए ये सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है। ध्यान दीजिएगा, क्या? चाय और इलायची, ठीक। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं फटाफट से आप सभी लोग अच्छे से प्यार से वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए। दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा, उनके व्हाट्सएप पर, फेसबुक पेज पर ज़रूर। एक स्टूडेंट कम से कम पाँच लोगों में शेयर ज़रूर करेगा, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार कौन सा है? आपको बताना है यहाँ पे, महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार कौन सा है? चार विकल्प आप सभी के सामने है, तो जल्दी जल्दी से आप लोग ऑप्शन चूज करिए। वेरी गुड, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, मरुस्थली मिट्टी। आपको बताना है यहाँ पे विकल्प आपका यहाँ पे कौन सा सही हो जाता है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, काली मिट्टी। कौन सी मिट्टी? काली मिट्टी। महाराष्ट्र में काली मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। काली मिट्टी को और किस नाम से जानते हैं? रेगुर मिट्टी। किस नाम से? रेगुर मिट्टी के नाम से भी इसे जाना जाता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, कौन सा वो क्वेश्चन है? पूछा जाता है कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मृदा कौन सी है? तो विकल्प आपका सही हो जाएगा बी, ये काली मिट्टी, ठीक। इसका निर्माण जो बेसाल्ट चट्टानें होती हैं उसके टूटने फूटने से होता है। इससे रिलेटेड आपके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं सभी मैंने यहाँ पे बता दिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए, भारत में गुलाब का बड़े पैमाने पर उत्पादन कहाँ होता है? आपको बताना है गुलाब का बड़े पैमाने पर उत्पादन किस जगह पे होता है। चार विकल्प आप सभी के सामने, कश्मीर के अनंतनाग में, दिल्ली के आसपास या अजमेर की पुष्कर घाटी में, या उपर्युक्त सभी। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, अजमेर की पुष्कर घाटी में गुलाब का बड़े पैमाने पर उत्पादन होता है।
अगला हमारा क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए, टीक।
क्वेश्चन है, टीक बहुत ज़्यादा मात्रा में कहाँ पर पैदा होता है? टीक वुड, टीक वुड को सागौन भी कहते हैं, ये जानते रहिए आप। ये बहुत ही महँगी इमारती लकड़ी है, बहुमूल्य इमारती लकड़ी है ये। कहाँ पर पैदा होती है? हिमालय, पश्चिमी घाट, मध्य भारत, असम और मेघालय। चारों में से यहाँ पे हमारा विकल्प कौन सा सही होगा, आपको जल्दी से रिप्लाई करना है। तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, मध्य भारत। ये छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में इसका उत्पादन होता है। अच्छा, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानते चलते हैं, जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया। ये द्विबीजपत्री पौधा है, द्विबीजपत्री पौधा है। इसके बीज में दो पत्र होते हैं, यानी कि जब आप बीज तोड़ करके देखेंगे इसमें दो दाने इस तरीके से दिखते हैं। जैसे आप चने में देखिए इस तरीके से, मटर आप तोड़ते हैं तो उसमें दो कॉटिलीडन आपको दिखते हैं, ठीक है, इस तरीके से ना, वो द्विबीजपत्री पौधा जनरली जानने के लिए ये समझते रहिए। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके बारे में ये जानिए, जो सागौन है वो हमेशा वर्ष भर हरा भरा रहने वाला पौधा है, ठीक है। और ये 80 से लेकर के 100 फुट तक लंबा होता है और इसका जो वृक्ष होता है काष्ठी होता है, मजबूत काठ जैसा होता है। और इसकी लकड़ी की खासियत है हल्की है, मजबूत और बहुत समय तक चलने वाली है, इसीलिए ये बहुत ही महँगी बिकती है। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट, इसका जो वानस्पतिक नाम है, बोटेनिकल नेम है सागौन या टीकवुड का, क्या है? टेक्टोना, टेक्टोना ग्रैंडिस है, ठीक। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जिले में कॉफी की पैदावार सबसे अधिक होती है? आपको जिला बताना है यहाँ पे, ठीक। चलिए जल्दी से आप लोग रिप्लाई करिए। कुर्ग, मैसूर, हुबली, वेल्लारी। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है कुर्ग, कर्नाटक में है, तो विकल्प आपका यहाँ पे ए सही हो जाता है, जो कि कर्नाटक राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, सबसे सबसे ज्यादा चावल किस राज्य में होता है? आपको बताना है यहाँ पे सबसे ज्यादा चावल किस राज्य में होता है? पश्चिम बंगाल, पंजाब, केरल, गुजरात। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ए। मेनली भारत में पूछा जा रहा है, भारत में सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन कहाँ पर होता है? पश्चिम बंगाल में। दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य है? आपको कमेंट सेक्शन में बताना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दूसरे नंबर पे कौन सा राज्य है चावल के उत्पादन में, आपको बताना है। चाहे जहां से बुक से खोजिए, गूगल करिए, चाहे जैसे भी, लेकिन आपको रिप्लाई जरूर करना है। आप एक क्वेश्चन खोजेंगे, आपको दो तीन क्वेश्चन जरूर मिलेगा एक्स्ट्रा, और आपका इस तरीके से क्वेश्चन भी तैयार होता रहेगा। क्लियर है? तो ये आपका काम है, एच डब्ल्यू है, होमवर्क है, और आप लोग ईमानदारी से जितने भी क्वेश्चन पूछें आप लोग ज़रूर रिप्लाई किया करिए।
अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। कपास की खेती के लिए किस प्रकार की मिट्टी चाहिए? कपास की खेती के लिए किस प्रकार की मिट्टी चाहिए आपको बताना है यहाँ पे। बांगर, खादर, विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा आपको बताना है। वेरी गुड, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, रेगुर मिट्टी। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है। आप सभी को मैंने अभी बताया कौन सी मिट्टी, काली मिट्टी, ब्लैक सॉइल। काली मिट्टी को ही स्थानीय भाषा में रेगुर या रेगुड़ मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र और गुजरात में है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। जितने जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी तक इससे पूछे गए हैं, सब हम आपको बताते चलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए कपास। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा होगा, तो अच्छे तरीके से आपको रिप्लाई करना, एक भी रिप्लाई गलत नहीं होनी चाहिए। अब इस क्वेश्चन की, कपास उगाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी उपयुक्त है? रेतीली, चिकनी, काली, दोमट। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, काली मिट्टी। कपास उगाने के लिए काली मिट्टी उपयुक्त है, आपको हम बता चुके हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती? पूछा जा रहा है किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती है। ध्यान दीजिएगा, नहीं और हाँ, ये पूरा क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना है। तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ये तमिलनाडु में। तमिलनाडु में जलोढ़ मिट्टी नहीं पाई जाती। तमिलनाडु में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? आपको मैंने बताया, तमिलनाडु में लाल और लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। और ये जो जलोढ़ मिट्टी पूछी जा रही है, ये जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र मुख्य रूप से कौन सा है? गंगा, सतलज और ब्रह्मपुत्र का मैदानी भाग। क्लियर है? जलोढ़ मिट्टी इन्हीं क्षेत्रों में पाई जाती है। तमिलनाडु में लाल और लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, आप लोग जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिए, एकदम से एनर्जेटिक होकर के, पूरे जोश में, पूरे जुनून के साथ, एकदम से आलसी बिल्कुल भी नहीं होना आपको, पूरी एनर्जी के साथ आप लोग क्लास को अटेंड कीजिए और पार्टिसिपेट कीजिए। क्वेश्चन है, भारतवर्ष की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको बताना है भारतवर्ष की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यमुना, ब्यास, ब्रह्मपुत्र, गंगा। चारों विकल्प में से यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? जल्दी जल्दी से रिप्लाई करिए। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया।
एक्सेलेंट, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, गंगा। आप सभी को पता था, मैंने नदियों से रिलेटेड पूरा जितना अभी तक क्वेश्चन पूछा गया है और जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नदियों से बन सकते हैं सभी की वीडियो मैंने बना दी है। सभी क्वेश्चन की वीडियो एक ही है और उसमें आपका पूरा क्वेश्चन कवर हो जाएगा नदियों से रिलेटेड। उसके लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप लोग जाकर के उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। वेरी गुड, यहाँ पे पहले रिप्लाई दे दीजिए आप लोग। गंगा है तो गंगा के बारे में कुछ जान लेते हैं। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है और गंगा की कुल लंबाई कितनी है, बहुत आसान तरीके से याद कर सकते हैं, पच्चीस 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 यानी कि दो हजार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर लंबी है। ठीक है, और गंगा नदी का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, उत्तर प्रदेश में। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। कितना? 1450 किलोमीटर। और गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, आपको बताना है, आपके लिए क्वेश्चन है। ठीक, अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कहाँ भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती हैं? यानी कि भागीरथी और अलकनंदा नदियां मिलकर के किस जगह पर ये गंगा नदी की जलधारा में बदल जाती हैं? कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग या गंगोत्री। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है कौन सा? बी। ठीक है, देवप्रयाग में। कर्णप्रयाग में अलकनंदा और पिंडार नदियों का संगम होता है। किसका? अलकनंदा और पिंडार नदियों का संगम होता है। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी और अलकनंदा का संगम होता है और गंगोत्री से गंगा निकलती है। और देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा मिलकर के गंगा नदी बन जाती है। तो ये देवप्रयाग ये स्थान है, कौन सा? ये वाला। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित नदी प्रणाली से द्विविभाजित होती है। किससे? जो अरावली पर्वत श्रृंखला है किस नदी प्रणाली से द्विविभाजित हो जाती है? विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा, आप लोग आराम से ऑप्शन पढ़ लीजिए। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, लूनी और बनास से। अरावली पर्वत श्रृंखला लूनी और बनास नदी के द्वारा द्विविभाजित होती है, बटती है। ठीक, अगला आपका क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, यहाँ पे देखिए, गोदावरी नदी कहाँ से होकर बहती है? आपको बताना है यहाँ पे गोदावरी नदी कहाँ से होकर के बहती है।
विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है ए, महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश से। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट पर्वत में त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ी से निकल करके मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में बहती हुई बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। कहाँ पर? देखिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे छत्तीसगढ़ कहीं मिल नहीं रहा तो महाराष्ट्र और ये आंध्र प्रदेश हो गया। ठीक है, ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आप सभी के लिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी दरार घाटी से होकर गुजरती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी दरार घाटी से होकर के गुजरती है? आपको बताना है। गोदावरी, नर्मदा, कृष्णा, महानदी। चलिए जल्दी से रिप्लाई करते रहिए। कौन सी नदी दरार घाटी रिफ्ट वैली से होकर के गुजरती है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, नर्मदा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भ्रंश घाटी, दरार घाटी, भारत में भ्रंश घाटी से होकर बहने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? नर्मदा है, एक नर्मदा हो गई ये, दूसरी ताप्ती, तीसरी दामोदर। ध्यान दीजिएगा, ठीक। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश से होकर प्रवाहित नहीं होती है? क्वेश्चन को शुरू से लास्ट तक ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, हाँ पूछा जा रहा है, नहीं पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है, ठीक है। नहीं तो कभी-कभी क्वेश्चन आता रहता है और जब हमारी गलती की वजह से, ध्यान से ना पढ़ने की वजह से, हाँ नहीं के चक्कर में क्वेश्चन गलत हो जाता है तो हमें इतनी तकलीफ होती, इतनी तकलीफ कि कई दिन तक एग्जाम देकर आने के बाद इतना डिस्टर्बेंस उस क्वेश्चन की वजह से हो जाता है। अरे मेरा ये गलत हो गया, कैसे मतलब आधा आधा क्वेश्चन गलत हो गया। इसी टेंशन में तो दो तीन दिन तक ना खाते बनता ना पीते बनता है, धीरे धीरे किसी तरीके से वो एडजस्ट हो जाता है। लेकिन वो क्वेश्चन इतना परेशान करता है, इतना परेशान करता है कि पूछो मत। तो ऐसी कंडीशन नेक्स्ट एग्जाम में ना आए, आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत परेशानी होती है और एक एक नंबर बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जॉब मिलना मुश्किल, ऊपर से एक एक नंबर सजो करके बचा करके रखना और भी ज़रूरी है, ठीक है। तो विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा, आपको जल्दी से रिप्लाई करना है। तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, झेलम। झेलम कहाँ पर है? झेलम नदी कहाँ से प्रवाहित होती है? अगर हिमाचल प्रदेश से प्रवाहित नहीं होती है तो कहाँ से बहती है, कहाँ पर बह, कहाँ बहती है, कहाँ से प्रवाहित होती है? तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है। अगर ऐसा पूछा गया तो कहाँ से? जम्मू कश्मीर।
जम्मू कश्मीर पहले राज्य था, अब ये क्या हो गया? केंद्र शासित प्रदेश हो गया। लद्दाख भी और जम्मू कश्मीर भी केंद्र शासित प्रदेश हो गया। तो इस तरीके से वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं? सात, आठ, नौ, कोई नहीं। ए, बी, सी और डी। विकल्प भी मैंने दे दिया, आपको नीचे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप और जानते चलिए, एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछा गया है, झेलम नदी के किनारे कौन सा प्रमुख शहर बसा हुआ है? तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? श्रीनगर। क्या होगा? श्रीनगर। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, जो वुलर झील है, वुलर झील के जल का मुख्य स्रोत क्या है? झेलम नदी। झेलम नदी से ही पानी आता है, ठीक। अच्छा, और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो ये नदी है झेलम, कश्मीर में किसके लिए इसका उपयोग होता है? मिली परिवहन और व्यापार हेतु कश्मीर में इस नदी का उपयोग होता है। अति उपयोगी है इस तरीके से ये कश्मीर के लिए। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, लैगून क्या है? पूछा जा रहा है लैगून क्या है? एक तालाब, झील, झरना, जलप्रपात। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, एक झील है। लैगून एक झील है जो समुद्र के कटने और अलग होने से बनता है। समुद्र है, कट गया, अलग हो गया, तो ये वाला भाग जो अलग होता है वो क्या बन जाता है? ये लैगून बन जाता है। उड़ीसा की चिल्का और आंध्र प्रदेश की कोलेरू झील लैगून झील के उदाहरण है। ध्यान दीजिएगा, आंध्र प्रदेश की कोलेरू झील और उड़ीसा की चिल्का झील, ये दोनों लैगून झील के उदाहरण है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? महाबलेश्वर, खंडाला, उदग उदगमंडलम, पंचमढ़ी। विकल्प यहाँ पे आपका क्या सही हो जाएगा? ए, महाबलेश्वर। कृष्णा नदी पश्चिमी घाट पर्वत में महाबलेश्वर के निकट से निकलती है और इसकी कुल लंबाई कितनी है? नियर अबाउट 1400 किलोमीटर के करीब है। ये कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में बहती हुई कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये जानते चलिए, नागार्जुन सागर परियोजना जो आंध्र प्रदेश में है, इसी नदी पर स्थित है। किस पर? कृष्णा नदी पे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और पंचमढ़ी ये महादेव की पहाड़ी पर स्थित एक हिल स्टेशन है जो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, कोयना परियोजना किस राज्य से संबंधित है? कोयना परियोजना किस राज्य से संबंधित है आपको बताना है। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार। कोयना परियोजना विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। ये जो कोयना परियोजना है ये किस नदी पर है? तो आपका उत्तर होगा कोयना नदी पर यह परियोजना स्थित है। ठीक, कोयना बाँध की ऊंचाई लगभग छियासठ मीटर के करीब है। और इस परियोजना से कितने मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा 240 मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है इससे। अगला हमारा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ स्थित है? महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ पर स्थित है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा कौन सा? वेरी गुड, यहाँ पे आपका विकल्प सही हो जाता है ये जोग प्रपात। महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना शरावती नदी पर कहाँ पर, किस राज्य में? कर्नाटक राज्य में, कर्नाटक राज्य में स्थित है। और जोग प्रपात भी कहाँ पर है? शरावती नदी पर ही स्थित है। और ये जो शिव समुद्रम है वो कहाँ पर है, किस नदी पर? कावेरी नदी पर। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, नेवली ताप विद्युत स्टेशन किस राज्य में स्थित है? नेवली ताप विद्युत स्टेशन किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही हो जाएगा? वेरी गुड, विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, तमिलनाडु। नेवेली ताप विद्युत स्टेशन तमिलनाडु राज्य में है। ठीक है,
क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? पूछा जा रहा है कि कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती। आपको बताना है चार विकल्प आप सभी के सामने, चारों में से यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाता है? वेरी गुड, आप लोग जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिएगा जिससे मुझे पता चल सके कि आप लोग कितने एक्टिव हैं, कितने एनर्जेटिक हैं। तो जल्दी जल्दी से रिप्लाई करते रहिए, फास्ट रिप्लाई। ठीक है, तो चलिए ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, ताप्ती या तापी ऑप्शन में रहे तो भी सही होगा। ताप्ती या तापी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है। ताप्ती, नर्मदा, माही, पेरियार ये सभी नदियां किस में गिरती हैं? अरब सागर में। इनसे क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। ताप्ती, नर्मदा, माही, पेरियार ये सभी नदियां कहाँ पर गिरती? अरब सागर में। और इन सभी नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया कि ये कहाँ पर गिरती हैं। अरब अरब सागर में गिरने वाली नदियां डेल्टा ना बना करके क्या बनाती हैं? एस्चुरी का निर्माण करती हैं। आपको मैंने पहले भी बताया, जो अरब सागर में नदियां गिरती हैं वो डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, वो किसका निर्माण करती हैं? एस्चुरी का निर्माण करती हैं। और इसमें कौन-कौन सी नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जो अरब सागर में गिरती हैं वो डेल्टा नहीं बनाती, जैसे नर्मदा हुआ, ताप्ती हुआ, माही हुआ, पेरियार हुआ, जो अभी मैंने नाम लिया। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में मिलती है? ठीक है, बताना है चंबल, ताप्ती, महानदी, माही। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही हो जाता है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, महानदी। महानदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है, मिलती है यानी कि गिरती है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम आपको जो साथ साथ में बताते चलते हैं, क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उस पर भी आप लोग पूरा ध्यान दिया करिए। गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, कावेरी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। कौन कौन सी? गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, कावेरी, ये सभी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। ये सभी नदियां किसका निर्माण करती हैं? डेल्टा का। कौन कौन सी? गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी और कावेरी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट है चंबल यमुना की सहायक नदी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है।
ये रहा लास्ट में आज का सवाल आप सभी के लिए, भारत का कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश केसर का सबसे बड़ा उत्पादक है? ठीक, विकल्प आप सभी के सामने जम्मू और कश्मीर, केरल, बिहार, असम। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिएगा। हमें आपकी फीडबैक का हमेशा की तरह इंतजार रहेगा। आप लोग कमेंट सेक्शन में रिप्लाई ज़रूर करेंगे और जितने भी क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं सभी आप लोग अटेंड जरूर करेंगे। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। इसी के साथ ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर ज़रूर करेंगे। एक स्टूडेंट कम से कम अपने पांच दोस्तों में ज़रूर शेयर करेगा, ठीक है। तो आप सभी मैच्योर हैं, समझदार हैं और कहने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग करेंगे ज़रूर, मुझे पूरा यकीन है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much, bye bye.